जेबीटी कमीशन का परिणाम घोशित ना होने के चलते अभियर्थी चिंता में हैं। उनका कहना है कि बैचवाई साथार पर जेबीटी गए नौकरी लग गए हैं और कमीशन देने वालों को तीन साल बाद भी इंतजार करना पड़ रहा है। इसी के चलते प्रदेश के विभिन हिस्सों से अभियर्थी शनिवार को हिमाचल प्रदेश करमचारी चैन आयोग हमिर पुटम हुजे। हमारा केस चला था जिसकी जज्जमेंट बी एड के फेवर में आय थी और उसी जज्जमेंट पे फिर हाई कोट में फिर से स्टे लग गया और हमारी कमीशन का रिजल्ट जो है उसका हम लोग वेट कर रहे हैं और इसलिए हम आज बोड आए हमारी स्कूरूटनी लिस्ट जो है वो लगभग एक डेड़ महीने पहले आउट हो गई थी और उसके बाद जो हमारा इवैलूएशन का शेड्यूल है उसकी मांग करने हम वो जल्द से जल्द निकाला जाए हमारा इवैलूएशन शेड्यूल उसकी मांग करने आज हम हमीरपुर बोड आए हैं और हम चाहते कि अवैरती हैं हमने तीन साल पहले जेड़िती का एक्जाम गिया है कमिशन का जिसका अभी तक कोई रजल्द नहीं आया है यह कोई एक महीना पहले इसके लिए कर स्कूरूपनी की गई थी लेकिन अभी उसके आगे भी हमारा प्रसेश आगे नहीं बड़ पाया है तो हम ब कुछ ऐसा सोचा नहीं है क clumsy हम नहीं चाहते कि हुआ हम सद्कार के यह बुर्ट के खिलाफ जाए या कुछ ऐसा करें जिसे स德्कार की औरानी पार नहीं हो जा अभी हमें अपने रिकारों के लिए कुछ ना कुछ तो अवश्य की रोप से करना ही होगा कुस तरह कर जानीती र ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल हमीरपूर